कुद्रत के अनुपम सौंदर्य को अपने में समेटे हुए यह है उत्तरकाशी जिले के भटवाडी विकासखंड का सुदूरवर्ती गाउं बार्सू यहां एको टूरिजम को होम स्टे के जरिये बढ़ावा दिया जा रहा है और इसकी बांगी पेश कर रहा है बार्सू का ही एक होनहार नौजवान रविंत्र रावत पहाड से पलाइन रोकने के साथ ही स्वरोजगार के अफसरों को मजबूत करने में आज होमस्टे योजना बेहत कारगर साबित हो रही है हरी घास के समतल मैदान के बीचों बीच बना ये होमस्टे बार्सू की खुबसूर्ती को चारचान लगाता है यही वज़ा है कि यह जगा परेटकों से गुलजार रहने लगी है देश के अलग-अलग कोनों से परेटक यहां दोड़ भाग भरी जिंदगी को पीछे छोड़ शांती की अनुभूती के लिए पहुँच रहे हैं धलती शाम के साथ ही इस होमस्टे का नजारा और बेधिक मनमोहक होने लगता है शीतल आबो हवा के बीच आग की तपिश एक सुख़द और यादगार अनुभव देती है ग्रामीन परिवेश के बीच महमान नवाजी का अफसर प्रदान कर रहे रविंद्र रावजी से जब हमने मुलाकात की तो उन्होंने बताया कि किस तरह उन्होंने अपने अनुभवों के बल पर गाउं की इस बेमिसाल खूबसूरती का सदुपयोग करने की ठानी और खुद और गाउं की लोगों के लिए सम्मान जनक रोजगार के अफसर पैदा किये अक्सर हम रोजगार की बात करते हैं उतराखंड में और आजकल जो एक प्रमुक समस्या उतराखंड के नौजवानों की वो रोजगार की है और यहां पर सवरोजगार के अनेक अफसर है चाहे करीशी का छेत्र है उत्यान का छेत्र है परेटन का छेत्र है सासिक परेटन का छेत्र है तमाम ऐसे हमारे ऐसे शेत्र हैं जहां पे हम स्वरोजगार इस्तापित कर सकते हैं और आज हम बारसु गाउं में उत्तरकासी का एक बिल्कुल सुदूर वर्ती गाउं है बारसु गाउमे जब आये हम तो यहां हमें एक होमिश्टे देखके बहुत ही आशचरी हुआ है और इतना सुंदर गाउम, इतना सुंदर होमिश्टे और हमने प्रियास किया कि उसके जो चलाने वाले हैं उसके मालिक जो हैं रवी रावत जी इसमय मेरे साथ हैं, इनसे हम बात करें, इन्होंने किस तरह से ये उद्ध्यमिहा पर इस्तापित किया है, रवी रावत जी, बारसू गाउं में आपने अपना स्वरोजगार के लिए चुना, और अपने गाउं को आपने स्वरोजगार का माध्यम बना, ये कैसे आपको मिलिए, सर, आक्शली बच्पन में यही बड़े पले बड़े हुए हैं, और हमेसा अपने गाउं से बहुत प्यार होता था, जब हम लोग इदर उदर जाते थे, गूमते थे गाउं में, फिर धेरे अपने बार्वीं की पड़ाई, बटवारी में हम लोग यहा आउड़ूर का एक कॉंसेप्ट आजा था मन में, और फिर आगे हमने फिर यहां से इंटर करने के बाद फिर लखनो चला गया, वहां से ग्रिजूशन किया मैंने लखनो से, और फिर उसके बाद वहां से में चला गया था, इंडियन इस्टूट आफ ट्रेवल टूर्स तो यह एक मन में रहता था पहले से, तो इस तरह से एक वो रहा, फिर हमारे एक मुकुल मांगली जी हैं दिली से, जुनों का बहुत बड़ा स्योग रहा मेरे साथ यह सारी चीजों को करने में, और उन्होंने बहुत पुस्किया मुझे कि नहीं आपको अपने गाउं के लि लिए और लोगों ने सपोर्ट किया मेरा काफी, धिरे-धिरे लोग आने लगे, लोगों को विश्वास होने लगा कि हाँ यह कुछ कर सकता है और और ट्रेकिंग का दयारा भी काफी पॉपलर हुआ हमने मार्केटिंग अपने वेब साइट के माधियम से और जगा-जगा ज लेकिन हाँ, एको टूरिजमी का कॉंसेप्ट काफी पहले से हमारे उत्राखन गवर्मेंन था, तो उत्राइज से सरकार का एक प्रॉपर बजट था इसको प्रमोट करने के लिए, तो इन लोगों ने हमें बंबई और हमें एहमदाबाद और दिल्ली और जगा-जगा जगा काफी ब्रोसर्स वगरा पंप्लिच वगरा ले जाते थे तो काफी वेल नोन हुआ यह इस आर्दस सालों में एक आपके पास बहुत अच्छा एक कंसेप्ट आपको मिल गया था कि दयारा को हमें डेबलब करना है, दयारा में हमारा कुछ टूरिजम चलेगा, एको टूरिज पास नहीं था, मैं अगर उतराखंड की बात करूं तो उतराखंड में बहुत जाद है तो जो कंसेप्ट आपने वहां से लिया उसके बात चला थोड़ा उस पी आप बात करें कैसे आपने शुरुआत की तो ओविसली थोड़ा सा इतना ज्यादा सुविधात हो नी थी कि हम लोग उनको बहुत अच्छी तरह कर पाते लेकिन प्रकृति इतनी सुन्दर है कि वैसे भी लोग ओपन ग्राउंड में अगर रहे तो उसमें आनन्द आ जाता है तो धीरे धीरे उसी जो टिंटेट कोलोनी से है वो लोगों को मैंने जोड़ा काफी गाओं के लोगों को जो होते थे कि चलो कुछ ने कुछ हमारे यहां रोजगार हो रहा है और फिर धीरे तूरिस्ट आने लगे और इस तरह से फिर पर उसमें हमारा जैसे मैंने अभी उसमें कहा था कि बाहर के लोग भी इसमें इन्वाल थे जो चाहते थे कि यह सराय आगे बढ़े तो उनकी कुछ कॉंसिप्ट होते थे जो मैं समझता हो कि वह पूरी तरह मैं नहीं कर पाया उसमें यह था उनका एक तो वाटर का था पानी का था कि आपका पानी का सोर्स क्या है उसको आप ट्रीट कैसे कर रहे हैं पहली चीज जो हमारे कहीं भी किसी इंडिया में भी बहुत कम जगें जहां कि आपका सबसे बड़ा जो इश्यू था उनका वह यह था गावेज का कि आप गावेज कहां डिस्पोजल करते हैं क्योंकि हमारे हर अब उत्राखन में बहुत सारी प्रॉब्लम है अब तो काफी कुछ आ गया है देरा दून और हर जगह पे इसको डिस्पोजल करने का और लेकिन पहले कुछ नहीं था और 2015 में जब हम ने दैरा में ट्रेक आफ दे एर किया था तो उसमें हमारे एक प्रेटन सेकेटरी उसमें हुआ करते थे उबाकांत पांट साब तो आये थे तो मैंने उन्हें रिक्विस्ट की थी मैंने उन्हें से निवेदन किया था कि सर प्रेटर को रुखाई ए तो वो नहीं कर सकता था बिना उसका एक्सबोजर का बिना उसका देखे बिना उसकी ट्रेनिंग की तो उन्होंने खेर उन्होंने कहा कि आब बताईए तो मैं यहां से यहां बार्शो रहतल से 25 लोगों की टीम को 15 दिन के हमारे उत्राखन सरकार न में जो है कहां से कितने गुना अपने टूरिस्ट को बढ़ा दिया था मुझे याद है कि जब मैं 98-99 में जब लदाख जाता था तो वहां पे केवल आपको दो चार फॉरन क्लाइंट्स दिखते थे लेकिन आज वहां पे हज़ारों लोग जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने व जब आप सरकार के साथ जुड़ोगे तो कैसे आप अपने होमिष्टे को चलाओगे तो इसी तरह से हम लोगो ने फिर ये होमिष्टे शुरू किया और धिरे धिरे फिर ये इस तरह से दो चार कौटेश हमने बनाई रविंत्र रावजी के सपनों को पंक दिये सरकारी योजनाओं ने प्रधान मंत्री रोजगार स्रीजन योजना और अन योजनाओं के बल पर उन्होंने होमस्टे की नीव रखी और अपने उद्योग को मजबूती प्रधान की इसी कड़ी में अगर मैं बात करूं तो आपने प्रधान मंत्री रोजगार स्रीजन योजना के अंतरगत भी लाब लिया और अपने कारूबार को कुछ आगे बढ़ाया कुछ इस बारे में बताईए हमारे और जो युवा हैं वो भी इससे प्रधान मंत्री रोजगार स्रीजन योजना ने आपको किस तरह से बित्व पोसित किया, किस तरह से आपको अनुदान दिया और किस तरह से आपका ये जो होमिस्टे का कंसेप्ट है आगे बढ़ रहा है इस योजना जो प्रदानमंत्री रोजगार स्रिजन योजना है और हमारी एक दूसरी उतराकन सरकार की योजना है जो बिर्चन सिंग गड़वाली रोजगार योजना है जो परेटन में खांसतों से काफी लोगों को आज रोजगार दे रही है और सेयो कर रही है तो इसमें यहीं हुआ था कि सरकार से हमने सोचा कि कुछ अलग सा एक तरह का अपना धावा या रेश्टरेंट बनाये जाए जिसमें जो है लोग बैठें कोमन सेंडर हो तो मेरे पास फंड की उतनी आउस से कमी थी तो मैंने अपलाई किया इसके लिए और फिर अनुदान मिल गया था उसमें बस यह था कि इनकी एक सक्षिल्वलबेमेंट की ट्रेंश ती जो आरदस दिन की ओट्स बहुत जरूरी भी है वो कि आप लोन ले रहे हैं तो किस पपेंश के लुख लुए लोन ले रहे हैं और और trillion Sur ली यह इसके बास बोटों प्र प्याथल है डिस्टि प्रियास करने हैं और मैंने उनसे भी कहा है और कुछ और लोगों ने लिया भी है अब इतना ही मुझे आउसिक्ता थी तो इसमें 33% सब्सिडीज था उनका सही प्रचार और प्रसार के बल पर धीरे धीरे परेटकों ने बार्सु होमस्टे का रुख करना शुरू किया हमने ये भी जाना कि यहां आने वाले परेटकों को आखिर क्या आकर शृत करता है तो रभी आपकी ये जर्णी बहुत ही खुशनुमा है और हमें भी इससे काफी प्रेंड़ना मिल लई है लेकिन एक बात मैं आपसे और जानना चाहता हूं कि बार्सु जो है उत्तरकासी से लगबख साथ किलो मीटर तूर होगा ने उत्तरकासी से चालिस किलो मीटर लेकिन सड़क से सड़क से जह जो है में गंगोत्री जो राजमार्ग है उससे हट के बार्व 15 किलो मीटर तो इस 9 किलो मीटर जो एक शेत्र है उसके बाद बारसु गाउं है बारसु गाउं के बाद कोई गाउं नहीं है जब परेटग यह पर आता है तो आप क्या-क्या उन krijgen सामने पूरा हिमाले हैं, इनके बारे में उनको बताते हैं, गाओं के बारे में बताते हैं, हमारे यहां पर मंदिर हैं, उनके बारे में बताते हैं, हमारे सामने नीचे एक वाटरफॉल है, बहुत सुन्दर वाटरफॉल है, उसको दिखाते हैं, और जो सबसे बड़ा अट्र अगर टूरिस्ट आता भी रहें तभी भी अलग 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 प्रकार की आपको वहां पे ब्यूटी दिखेगी जैसे आप मैं बताओं कि विंटर में लोग बरफ का आनंद ले सकते हैं और समर में आप अगर आये स्प्रिंग में आये तो फूल खिलते हैं वहां पे कई प्रका रिध्द केमख लेड़न के सब रीक का मेड़ी थिए तो फीर ब्ले जाग अगा-शो आटाइस स्कॉइर किलुमेटर के पूरे स्पच में है वहां उनको लेकर गड़ारा तक भी जैसे पांश में गड़ा देना तीन चार दिंकावर्त दिन का अलग अलग दिन का प्रोग्राम्स होता है हम लोग टेंट के साथ जाते हैं तेंट लगाते लोगों के साथ तो लोगों का जैसे चार दिन का प्रोग्राम्स हैं तो हम उनको अलग अलग डिस्टिनिशन पर रुकवाते हैं हर दिन और इस तरह से हमारे भारत से लेकर ब विलेज टूरिजम की बहुत संभावनाएं हैं हमारे प्रदेश उतराखंड में तो इस विलेज टूरिजम को डेबलग विकास करने के लिए ताकि यहां का युवा विलेज टूरिजम की ओर मुड़े आप क्या-क्या सुझाव दे सकते हैं विलेज टूरिजम को डेबलब करने के लिए विलेज टूरिजम को डेबलब करने के लिए सर सबसे पहले तो यही है कि मैंने पहले भी अपने उसमें वक्तव में बताया है कि जैसे हम लोगों को एक्सपोजर के लिए लदाख ले गे थे लोगों ने देखा वहाँ पे इसी तरह अगर गाओं के और लोगों को भी हम जैसे केरल में हो गया हिमांचल में कई जगे हैं जहां इनको ले जा सकते हैं एक्सपोजर के लिए दिखा सकते हैं नेपाल नजदीक है बहुत नजदीक है जो ज्यादा कॉसली नहीं है वहां भी लोग काफी अच्छा कर रहे है तो हम इन जगों पर इन लोगों को ले जा के एक्सपोजर के तौर पर दिखा सकते हैं और फिर होमस्टे जैसे लोगों ने कुछ गाओं में भी शुरू किया है हमने शुरू कर रहा है होमस्टे तो इस तरह से जो है इसको अच्छी तरह और डबलब करें हैं अपने लोकल हमारे कुसिन होते हैं जो रहाइस अठेम राजम और में अच्छी होती है यहां पर यहां अपर अलू तो खेर हमारे पूरे राष्टिय अस्ट्र पर बार्शू का मानावा है हमारा सेहध गाओं में जो है मिलता है वो भी बहुत प्योर उसमें इसमें मिलता है और इस तरह स बर्ड वाचिंग के लिए बहुत ही बड़िया डिशनिशन है इतनी लोग आते हैं पर बर्ड वाचिंग मेरे पास कई परकार के बर्ड हैं अभी हमने देखा तो पिसली साल भी कुछ लोग आय थे उन्होंने कहा कि देखे यहां पर हमने कुछ ऐसे चिडियां देखे हैं जो ह इतनी बड़िया बात अगर रभी हम यहां से जो हिमाले की चोटियां दिख रही हैं हिमाले की चोटियों के अगर बात करें तो थोड़ा इन हिमाले की चोटियों के बारे में आप बता सकते हैं कौन-कौन है जो हमारे सामने दिख रही हैं जी बिलकुल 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 में दिख रही है सबसे जो पॉइंटी वन है वो उसकाम सिरिकंट कहते हैं और उसके पीछे जो है वो रुद्र गैरा दिख रहा है फिर आगे सामने आके जो है ये गंगोत्री वन टू थी है बीश में और फिर ये जो बड़ी मैसिव काफी वैसे जिसमें ज्यादा वरफ है य बहुत सारी सिंख्लां यहां से दिखती है और अगर आप उपर दैयारा बुग्याल में जाएंगे तो वहां से 3D वीश दिखता है और जो सबसे सुन्दर व्यू दैयारा से है वो है बंदर पूछ का और काला नाग का इतनी सुन्दर लगते जैसे कि आप सामने उसकों टच खीरा कीवी सेप आधी के साथ ही मचली पालन भी किया जाता है ताकि परियठकों को शुद्ध और ताजा भोजन परोसा जा सके रभी यह इतनी सुन्दर जगह पर आपका होमिस्टे तो है ही इसके अलावा आप जो होमिस्टे के साथ साथ क्या कुछ कर रहे हैं सर हमारा यहां पर संभावना तो बहुत सारी है लेकिन जो हम अभी बरतमाल में कर रहे हैं जिसे हमने राजमा यहां पर अपने गार्डन में लगा रखी है इसके लावा आलू की खेती होती है वो आलू निकल गए है और कॉर्ण मी बहुत अच्छा होता है मकाई आप देख लोकी पहली बार हम फ्रूट हमें देखने को मिल रहा हमें पता भी नहीं था कि कीवी आपे हो पाएगी नहीं हो पाएगी लेकिन बहुत अच्छा फ्रूट उसने दिया है कीवी ने और इसके लिए हम लोग यहां पे ट्राउट का भी हमने अभी शुरूआत की है एक साल व योई होगए बहुता है की यहां पर वरफ काफी गिरती है तो यह पाली हाओस हमें उस में हमारी सब्जियां लेकि इसके अंदर फेल्यमाारी सब्जियां मिल सकते हैं राई हैं सरसों हैं सब हमें एक साल बर मिलता रहता है रवेंद्र जी ने बताया कि यहां आने वारे लोगों को पहाड़ी खानपान बेहत पसंद आता है साथ ही परेटकों का स्वभाव और सहयोग होमस्टे में बिताए उनके पलों को और अधिक यादगार बना देता है अगर हम बात करें रवी जो परेटक आते हैं आपर सौभब है उनके खान लिए हमारा उसको भी वह लाइक करते हैं कि इस रूपने आप उफर करते हैं हुट क्या आप उदो और आप ए Susi में हमारा जो में निहा का खाना है जैसे हम आलू के चिचानी वो गही किसो बाधिकर कर लाल चावल होते हैं वो परुस्ते हैं जंगवरत खेरिहानी होता बारसो में लेकिन अगर किसी की डिमांड हो तो हम लोग नीचे थोड़ा पले जो डाउन एरिया हैं वहां से जंगवरा भी लिया आते हैं कोदो हमारे काफी अच्छा होते हैं कोदे की रोटी बहुत पसंद क तो यह सारी चीजे हम लोग डिमांड के अनुसार हम लोग तूरिस्ट को ऑफर करते हैं और कभी-कभी हम तूरिस्ट को कहते कि ने आप इसको लेजे आप अनभव किजें यहां के कुजिन को यहां के खाने को तो यह हम लोग समय समय पर करते रहते सर्व रविंद्र जी ने आगे चलकर युवाओं को स्वरोजगार से जोडने के सुझाव भी दिये और स्वरोजगार अपनाने की ओर प्रोचसाहिद भी किया एसा ही हमारे युवा करें आप क्या कहना चाहेंगे सर हमारे पास बहुत सारी अपोर्ट स्टूटीज हैं और परेटन तो एक अपार संभावने हैं बहुत कुछ करने की क्योंकि मैंने देखा है अल्मोस्ट में पूरे भारत में भर्वन कर चुका हूं इस परेटन के फिल्ड भलोगी तने ज्यादा लोग होंगे असका लवर्शका और जब सप्याइक अपको 8% 2022 आपको आपको सब्स्रीज करने मिलजाएगा तो हम परियास नहीं करें तो कैसे होगा तो परियास थो हमें करा घठी अप बहूंद की गयाए ह महारे हो रही आप ने बहुत अच्छी बा हमारे साथ जो बारसु गाउं में जिन्होंने अपना होमिस्टे बहुत अच्छे डंग से संचालित कर रहे हैं ऐसे ही हमारे और युवा प्रदेश के हालांकि कई युवा आ रहे हैं आगे लेकिन और भी इसमें अभी आवसर हैं और युवा भी इस तरह से एक सीख लें और अपना स्वरोजगार अपना उद्यम गाउं में खड़ा करें तभी इस उत्राखंड का विकास हो पाएगा और हम अपने को भी रोजगार पा सकते हैं और अपने गाउं के लोगों को भी रोजगार दे सकते हैं रविंद्र राबर जी का जुनून और उनका होमस्टे आज एक आधर्ष और शांदार उधारन प्रस्तुत करता है आज प्रधान मंत्री रोजगार सुरिजन योजना और अतिती उत्राखंड ग्रह आवास योजना यानी होमस्टे के जरिये परिटक इन स्थलों पर पहुँचकर उचित आवास और खानपान की सुविधा का आनन्द ले रहे हैं परिटको को आकरशुद करने के साथ ही आज योजना स्थानिय स्थर पर स्वरोजगार के अफसर उपलब्ध कराने और भवन स्वामियों को अतिरिक्त आयका स्रोत उपलब्ध कराए जाने के अपने उदेश्य पर खरी उतड़ती नजर आ रही है साथ ही देशी वविदेशी परटकों को भी उत्राखन की संस्कृती परंपराओं व्यंजनों के स्वात का अनुभव भी बखू भी प्रदान कर रही है झाल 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 झाल